Hello students, today we are going to start NEET Direct equilibrium. बच्चों आज हम EQUILIBRIUM टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं। इसके पहले हम लोग some basic concept of chemistry और थर्मोडायनेमिक्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज बच्चों हम EQUILIBRIUM शुरू करने जा रहे हैं। EQUILIBRIUM में हम जो NCERT सैंपल प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे, इसके बाद बच्चों एक्सरसाइज करेंगे और इसके, इसके बाद जो बच्चों हम जो है नीट प्रीवियस ईयर्स जो एग्जाम्स में क्वेश्चंस आए हुए हैं, हैं उसको हम सॉल्व करेंगे। इसके बाद आपका असाइनमेंट होगा, ये तो पता ही है आप लोगों को। ठीक है बच्चों, तो आज हम स्टार्ट करते हैं बच्चों EQUILIBRIUM। EQUILIBRIUM बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसमें से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं। इसमें बच्चों केमिकल EQUILIBRIUM होता है, आयनिक EQUILIBRIUM होता है, जो आपने पढ़ा होगा। ठीक है बच्चों, तो हम बेटा स्टार्ट करते हैं EQUILIBRIUM। और बेटा ये EQUILIBRIUM टॉपिक हम स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें जो प्रॉब्लम बच्चों, बच्चों NCERT का बेटा ये चल रहे हैं, प्रॉब्लम नंबर ये है आपका, ये 7.1 है ना बच्चों। तो ये क्या कर रहा है, the following concentration where he obtained, इतना फॉर्मेशन ये दिया हुआ है, अमोनिया है, नाइट्रोजन है, एच टू है, EQUILIBRIUM 500 केल्विन पर ये, ये क्वांटिटी आपकी दी हुई है बच्चों। तो हम इसमें निकालना है बेटा calculation, calculate the EQUILIBRIUM constant है ना बच्चों। तो EQUILIBRIUM constant for the reaction करने के लिए हम सबसे पहले बेटा यहाँ पे क्या करते हैं कि हमने ले लिया EQUILIBRIUM, ये ले लिया बेटा, हमने क्या ले लिया इक्वेशन एन टू नाइट्रोजन ले लिया बच्चों, ये हमने ले लिया बच्चों हाइड्रोजन। ये बच्चों क्या होता है बनता है ये रिवर्सिबल रिएक्शन, मतलब कि इसका मतलब है कि EQUILIBRIUM हो रहा है। तो बच्चों ये हमें मिलता है अमोनिया का प्रोडक्शन होता है, राइट। तो बच्चों यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम इस क्वेश्चन को ज़रा बैलेंस करते हैं। यहाँ पे नाइट्रोजन 2 है, यहाँ पर 1 नाइट्रोजन है, तो बच्चों यहाँ हमने 2 लगाया, तो बच्चों ये नाइट्रोजन तो बैलेंस हो गया, लेकिन हमें अब हाइड्रोजन बैलेंस करना होगा क्योंकि यहाँ 6 हाइड्रोजन हो गए, तो यहाँ बच्चों हमें लगाना होगा 3। ठीक है बच्चों, इस तरह से बेटा हमने क्या किया, ये इसको हमने क्वेश्चन को बैलेंस किया, यानी नाइट्रोजन और 1 मोल नाइट्रोजन प्लस हाइड्रोजन से मिलके हमें क्या बनता है बच्चों, अमोनिया का प्रोडक्शन होता है। ठीक है ना। तो चलिए बच्चों EQUILIBRIUM कांस्टेंट की बात करते हैं। EQUILIBRIUM कांस्टेंट आपने पढ़ा होगा कि rate of forward reaction is equal to rate of backward reaction. शुरू में रिएक्टेंट डिक्रीज होता है और प्रोडक्ट क्या आता है इंक्रीज होता है। एक ऐसी पोजीशन आती है कि EQUILIBRIUM क्या होता है, उस पोजीशन पर जहाँ पे दोनों कांस्टेंट हो जाते हैं तो उस पोजीशन को हम बोलते हैं EQUILIBRIUM कांस्टेंट। ठीक है बच्चों, तो इसका ग्राफ आपने पढ़ा होगा। और तो हम बच्चों क्वेश्चन इसको सॉल्व करते हैं बेटा। तो ये बेटा हम ले लेंगे केसी EQUILIBRIUM कांस्टेंट, तो ये बच्चों हो जाएगा प्रोडक्ट। ये क्या है बच्चों, यहाँ पे ये बेटा है आपका प्रोडक्ट, जैसा कि आपको मालूम है ये प्रोडक्ट है बच्चों। ये क्या है बच्चों, यहाँ पे क्या होता है बेटा, ये हम कर सकते हैं ये बच्चों रिएक्टेंट होता है। ठीक है ना। तो प्रोडक्ट हो गया, रिएक्टेंट हो गया, तो बच्चा हम कैसे EQUILIBRIUM, EQUILIBRIUM कांस्टेंट को बच्चों कैसे निकालेंगे, ये बच्चों हम यहाँ पे करेंगे एन एच थ्री बेटा हमने लिया और कॉफिशिएंट का बच्चा पता ही है बच्चों आपको, ये हमने होल स्क्वायर कर दिया। अब बच्चों ये हो गया नाइट्रोजन रिएक्टेंट हो गया बेटा, और ये बेटा हो गया आपका हाइड्रोजन, ये कॉफिशिएंट ये है बेटा ये, ठीक है ना। अब आते हैं बच्चों एन एच थ्री की हम वैल्यू रखते हैं। एन एच थ्री की वैल्यू कितनी दी हुई है यहाँ पे, एन एच थ्री की वैल्यू बेटा दी है आपकी N H three ammonia one point two into ten power minus two M. तो बच्चों यहाँ पे हम एन एच थ्री की वैल्यू बेटा यहाँ पुट करते हैं, यहाँ में एन एच थ्री की। तो बच्चों हम यहाँ पे लिखते हैं one point two into ten का पावर माइनस टू, बेटा हो गया ये एम, राइट। इसका बच्चों हमने कर दिया होल स्क्वायर, ये हो गया आपका। अब बच्चों यहाँ पे हम नाइट्रोजन की वैल्यू रखते हैं, नाइट्रोजन की वैल्यू कितनी दी हुई है देखिए वन पॉइंट फाइव बेटा ये दी है और ये हाइड्रोजन की दी है बच्चों। तो हम बेटा लिखते हैं यहाँ पे वन पॉइंट फाइव हो गया इंटू टेन का पावर बेटा हो गया माइनस टू, बच्चों ये हो गया एम, राइट, ये हो गया बेटा। और ये बच्चों हम लिखते हैं यहाँ पे three point zero into ten का पावर हो गया माइनस टू, ये हो गया बच्चों, ये क्या हो जाएगा बेटा यहाँ पे क्यू के टी, राइट। अब बच्चों हम यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे देखिए यहाँ सॉल्व करने के बाद यहाँ आ जाते हैं बेटा, हम यहाँ पे आ गए, इसकी वैल्यू आ गई, इसको हमने होल स्क्वायर किया तो one point four four into ten का पावर बेटा हो जाएगा माइनस फोर, I am है बेटा, ये भी क्या हो जाएगा बच्चों, इसका हो जाएगा होल स्क्वायर। अब बच्चों हम यहाँ पर लेते हैं इसका वन पॉइंट फाइव से इसमें हम वन पॉइंट फाइव बेटा यहाँ लेते हैं, ये वन पॉइंट फाइव इंटू क्या होगा टेन के पावर माइनस टू बेटा एम ऑलरेडी है बेटा। अब यहाँ बच्चों ये थ्री है, यहाँ पे क्यू है, तो यहाँ पे ये हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी सेवन इंटू टेन का पावर बेटा हो जाएगा माइनस सिक्स के, ठीक है ना बच्चों, माइनस सिक्स के, है ना। अब बेटा यहाँ पे ये क्या है, ये एम क्यू है, है ना, ये एम क्यू बेटा यहाँ पे ये है, ठीक है ना, ये आपका एम क्यू हो जाएगा, राइट। अब बच्चों आते हैं हम यहाँ पे, यहाँ बेटा हम सॉल्व करते हैं तो बच्चों ये कुछ ऐसा आ आता है आंसर यहाँ पे, ये बेटा आ जाएगा आपका one point four four into ten का पावर बेटा माइनस फोर बच्चों, ये बच्चों हो गया four four zero point five into ten का पावर बच्चों हो जाएगा माइनस टू हो जाएगा बच्चों माइनस सिक्स के, ठीक है बच्चों। इसे मैं बच्चों सॉल्व करेंगे हम क्वेश्चन को, तो ये जीरो पॉइंट जीरो बच्चों हो जाएगा three five five into ten का पावर बेटा माइनस फोर अपान हो जाएगा बच्चों टेन का पावर माइनस एट, ये बच्चों आ जाएगा आपका यहाँ, ठीक है ना। इसको सॉल्व करेंगे तो अब बच्चों ये हम जब पूरा कैलकुलेशन लाती है वैल्यू, तो वैल्यू कुछ इस तरह से आती है zero point zero three five five ten का पावर माइनस फोर और प्लस बट्टा एट हो गया, ये बच्चों हो गया इसका, ठीक है ना। अब आते हैं बच्चों यहाँ पे, अब बेटा यहाँ पे वैल्यू जब आती है, वैल्यू को हमने यहाँ पे पुट किया यहाँ पे, अब इसको क्या करते हैं डेसिमल को हम ले जाते हैं। अब बेटा यहाँ पे ये आ जाएगा, इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका three point five five into ten के पावर बेटा माइनस टू इंटू बच्चों हो गया टेन के पावर फोर, ये बच्चों हो गया इसके, ठीक है ना। अब बेटा यहाँ हम आते हैं three point five five into ten के पावर माइनस टू, अब बेटा हो जाएगा ये, ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये प्लस फोर हो जाएगा, हो जाएगा ना यहाँ पे, ये बच्चों हो जाएगा आपका इतना, सॉल्व करेंगे तो। अब बेटा यहाँ पे बच्चों आ जाएगी value three point five five ten के पावर टू, ये आ गई, ठीक है बच्चों। अब बेटा ये फाइनल वैल्यू अल्टीमेट हमारे पास आ गई कितनी, three point five five ten के पावर टू लीटर स्क्वायर बच्चों हो जाएगा बच्चों, ये बच्चों ये हो जाएगा मोल स्क्वायर तो ये बेटा क्या हो जाएगा बच्चों, ये आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना बेटा। अब आते हैं बच्चों हम क्वेश्चन नंबर यहाँ पे सेवन पॉइंट बेटा ये दिया हुआ है टू, तो बच्चों हम इससे करते हैं seven point two question number क्या दिया हुआ है कि at equilibrium the concentration of nitrogen बेटा इतना है three into ten power minus three, oxygen value बेटा इतनी है, आ, ये बेटा आपका एनओ इतना है, किसका है सील्ड वेसल में है कितने पर eight hundred eight hundred kelvin पे, तो what will be the Kc for the reaction, तो बेटा इसका EQUILIBRIUM कांस्टेंट बेटा क्या होगा, ठीक है बच्चों। चलिए इसको करते हैं, for the reaction equilibrium constant can be written. तो बच्चों हम इसको सॉल्व करते हैं यहाँ पे। तो हम सबसे पहले क्या रखेंगे, इक्वेशन को लिखेंगे बेटा। यहाँ हमने ले लिया नाइट्रोजन, यहाँ बच्चों हमने ले लिया ऑक्सीजन, ये बच्चों क्या हो गया यहाँ पे two N O, reversible reaction बेटा यहाँ पे टू एन ओ, ठीक है ना बच्चों, एन ओ, ये भी गैसियस फॉर्म में है, ये भी गैसियस फॉर्म में है बच्चों, ये भी क्या है गैसियस फॉर्म में, यानी कह सकते हैं for the reaction equilibrium constant Kc can be written this. तो बच्चों EQUILIBRIUM कांस्टेंट ये बेटा आपको पता है ये प्रोडक्ट है, ये क्या है बच्चों, ये दोनों क्या है, ये आपके रिएक्टेंट है, है ना बेटा। तो हमने क्या किया बच्चों, यहाँ पे केसी लिया, ये बेटा ये हो जाएगा प्रोडक्ट एन ओ, तो ये बच्चों हो गया प्रोडक्ट, है ना। तो प्रोडक्ट हो गया, तो हमने क्या किया है बच्चों, एन ओ का क्या है बेटा, हमने किया यहाँ पे होल स्क्वायर बच्चों, यहाँ बच्चों हमने ले लिया नाइट्रोजन और यहाँ बेटा हमने ले लिया ऑक्सीजन, राइट। तो बच्चों यहाँ पे हम करते हैं तो ये क्या होता है two point eight, two point eight into ten के पावर बेटा माइनस थ्री बच्चों एम, ये बेटा हो गया आपका क्या हो गया बच्चों, होल स्क्वायर हो गया, राइट। यहाँ बच्चों लेते हैं three point zero into ten का पावर बेटा माइनस थ्री एम, ये बेटा हो गया आपका, ठीक है ना बच्चों। ये हो जाएगा four point two, four point two into ten का पावर माइनस थ्री, ये बच्चों हो गया एम, ठीक है ना, ये होगा एम माइनस थ्री है ना बेटा, ये बेटे ब्रैकेट को बेटा हमने क्लोज कर दिया हमने। अब बच्चों हम यहाँ आते हैं, यहाँ पे सीधे अब यहाँ पे आते हैं तो हमने ले लिया seven point eight four into ten का पावर माइनस सिक्स, ये हो जाएगा बच्चों one point two six into ten का power minus three minus three, बेटा ये ये स्क्वायर हो जाएगा बेटा, यहाँ पे एम ये हो जाएगा बेटा, तो ये एम क्या क्या बेटा कैंसिल हो गया बच्चों। तो ये वैल्यू आपकी आ गई बच्चों यहाँ पे seven point eight four into ten के पावर माइनस सिक्स, ये बेटा हो गई one twelve point six into ten के पावर माइनस सिक्स। तो ये ये बेटा कैंसिल हो गया। तो बच्चों यहाँ पे आ गई value seven point eight four upon twelve point बच्चों सिक्स आ गया। तो ये बेटा आंसर आ जाएगा आपका zero point six two two. Here is the बच्चों आंसर। केसी के केसी की बेटा कोई यूनिट नहीं होती, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की ये क्या होता है, यूनिटलेस होता है ना। तो यहाँ पे ये आपके, ये आपका बेटा आंसर आ गया है ना। अब बच्चों आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पॉइंट थ्री, क्या कह रहा है कि P C L five, P C L three, C L two, ये क्या है बच्चों, at equilibrium five hundred kelvin having the concentration one point five nine, है ये दिया हुआ है, P, P C L three दिया है, वन इतना दिया है बच्चों, बच्चों one point five nine M H C L two, one point four one M M P C L five. तो calculate the K C for the reaction, हमें बेटा इसमें निकालना है ना बच्चों। तो चलिए बच्चों निकालते हैं। यहाँ पे बेटा हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ये बेटा ये आपका क्वेश्चन नंबर सेवन पॉइंट थ्री। तो बच्चों ये हमने ले लिया पी सी एल फाइव ले लिया बेटा, यहाँ पे पी सी एल फाइव ले लिया बेटा, गैसियस फॉर्म है बच्चों। यहाँ हमने बेटा रिएक्शन करा, ये बच्चों हो गया पी सी एल थ्री, ये हो गया बच्चों, ये क्या हो गया सी एल टू के, ठीक है ना बेटा। ये दिया है बच्चों, यहाँ पे हम लिख लेते हैं, यहाँ सारी वैल्यू दी हुई है। तो बच्चों यहाँ पे ये वैल्यू हो जाएगी बच्चों one point four one M, ये हो गया बच्चों, ये बच्चों हो गया one point five nine M, ये बच्चों हो जाएगा आपका one point five nine M, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ बेटा हम क्या लेते हैं कि equilibrium constant for the above reaction can be written. इस रिएक्शन को हम कैसे लिख लिखते हैं इक्विलिब्रियम के कांस्टेंट के उसमें हम बच्चों यहाँ पे लेंगे प्रोडक्ट, ये बच्चों हो गया प्रोडक्ट, ये बच्चों हो गया रिएक्टेंट, ये हो गया रिएक्टेंट, ये हो गया बेटा प्रोडक्ट। तो बच्चों हमने क्या लिया यहाँ पे केसी हो जाएगा आपका पी सी एल थ्री, क्या ले लिया हमने यहाँ पे पी सी एल थ्री लिया बेटा, ये हमने क्या लिया बच्चों यहाँ पे सी एल टू, ठीक है। ये हो जाएगा बेटा, ये हो जाएगा पी सी एल, ये हो जाएगा बच्चों फाइव, ये हो जाएगा फाइव। तो यहाँ बेटा हम क्या लेंगे, यहाँ आ जाएगा, ये हो जाएगा वन पॉइंट फाइव नाइन होगा बेटा एम, है ना बच्चों, ये one point five nine M होगा। ये बच्चों हो जाएगा यहाँ पे वन पॉइंट फाइव नाइन बेटा हो जाएगा, ये एम हो जाएगा बच्चों। यहाँ बच्चों हो जाएगा, यहाँ पर हम लेंगे वन पॉइंट फोर वन, ये हो गया बच्चों, ठीक है ना बेटा कंसंट्रेशन। अब बेटा यहाँ पे ये क्या होता है, जब हम करते हैं इसको सॉल्व करते हैं तो यहाँ आ जाएगा आपका two point five two eight one M बेटा ये हो गया, ये बेटा हो जाएगा वन पॉइंट फोर वन एम बच्चों, एम से एम को कैंसिल कर देंगे तो ये बेटा सॉल्व करने पर आ जाएगा one point seven nine M के, ठीक है बच्चों। वन एम कितना होता है, वन एम बेटा यहाँ हो जाएगा पर मोल के, है ना बेटा। तो one point seven nine, one point ये बेटा वो हो जाएगा one point seven nine, one point seven nine gram, ठीक है ना बच्चों। ये हो जाएगा आपका, या हम कह सकते हैं वन पॉइंट सेवन नाइन, ये हो गया बेटा आपका, ये आंसर हो गया फाइनल, ठीक है बच्चों। अब आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन पॉइंट फाइव, क्या आते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन पॉइंट फाइव, एक मिनट नहीं नहीं बच्चे, हाँ तो बच्चों हम आते हैं बेटा क्वेश्चन नंबर सेवन पॉइंट फाइव है, for the equilibrium two N O C L बेटा दिया हुआ है, ये, ये क्वेश्चन बेटा दी हुई है, ये बेटा बोला है सी एल टू है, the value of the equilibrium constant K C इतना बेटा दिया है at one zero six nine kelvin पर, तो calculate the K P for the reaction at this temperature, है ना बेटा। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बच्चों यहाँ पे। तो बच्चों हमने यहाँ पे लिया टू एन ओ, बच्चों हमने लिया सी एल, ठीक है ना बेटा, ये ग्राम है। यहाँ बच्चों ये देखिए रिवर्सिबल रिएक्शन हो रहा है, अरे भाई जहाँ EQUILIBRIUM होगा तो होगा ही, यहाँ पे टू एन ओ बच्चा, ये बच्चों हो गया सी एल टू ग्राम के। बच्चों यहाँ पे हमने क्या ले लिया के सी, हमने यहाँ पे ले लिया EQUILIBRIUM कांस्टेंट बच्चों, बिल्कुल ये प्रोडक्ट है, रिएक्टेंट है, ये बेटा हमने एन ओ लिया, कोएफिशिएंट बेटा ये पता ही है आपको, ये पावर ये रेस्ट, यहाँ बच्चों ये सी एल टू हो गया बेटा यहाँ पे, है ना बच्चों। यहाँ बच्चों हो जाएगा एन ओ बेटा सी एल का ये बेटा हो जाएगा स्क्वायर, ये कोएफिशिएंट है, ठीक है ना बच्चों। तो इसी तरह हम यहाँ कर लेते हैं, ये हो जाएगा मोल पर लीटर का होल स्क्वायर, यहाँ बच्चों हो जाएगा मोल पर लीटर का होल स्क्वायर, यहाँ बच्चों हो जाएगा मोल, ये हो जाएगा पर लीटर के, राइट। तो इससे इससे बेटा ये कैंसिल हो जाएगा, तो केसी कितना आ जाएगा आपका मोल बेटा हो जाएगा पर लीटर के, राइट। तो केसी की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, यहाँ पे हम रखेंगे तो केसी हो जाएगा यहाँ पे three point seven five into ten के पावर माइनस सिक्स, अब बच्चों हो गया मोल पर लीटर के, ठीक है ना बच्चों। टेम्परेचर बेटा कितना दिया है one zero six nine kelvin, देखिए यहाँ टेम्परेचर कितना दिया है, वो इतना दिया है बेटा one zero six nine kelvin. तो बच्चों हम ये आते हैं, ये फार्मूला आपने देख पढ़ा होगा कि के पी इज इक्वल टू क्या होता है बच्चों, के सी, ये क्या होता है बच्चों आर टी, ये क्या होता है डेल एन, ठीक है ना बच्चों। तो यहाँ पे बच्चों <clears throat> यहाँ बच्चों हमने क्या किया बेटा, आर की वैल्यू आपको पता है, आर की वैल्यू यहाँ पे हम लेंगे जीरो पॉइंट जीरो एट बच्चों थ्री लीटर बार, ठीक है ना बेटा। यह हम लेंगे पर मोल और बेटा होगा पर केल्विन के। बेटा डेल एन क्या होता है, number of moles of gaseous product minus number of moles of gaseous reactant. तो बेटा हम डेल एन की वैल्यू यहाँ पे लेंगे एन पी माइनस बच्चों हो जाएगा एन आर के, ठीक है ना बेटा। अब बेटा यहाँ पे हम देते हैं, देखिए यहाँ पे जो इक्वेशन है इसे अकॉर्डिंग लेंगे बच्चों तो ये टू हो जाएगा, टू प्लस वन बेटा, टू प्लस वन अब माइनस वन इसे हम कर देंगे। तो पहले यहाँ बेटा हम लेते हैं तो ये हो जाएगा प्रोडक्ट में कितना है टू प्लस वन, ये बेटा हो जाएगा माइनस टू, तो कितना हो जाएगा बच्चों, ये हो जाएगा थ्री माइनस टू, तो ये बेटा हो जाएगा वन, है ना। तो इस तरह से बेटा वैल्यू इतनी आ जाएगी आपकी। अच्छा अब आते हैं बेटा यहाँ पे हम इसको इस फॉर्मूले में बेटा यहाँ पे इसको रखते हैं, ठीक है ना। इसकी वैल्यू के बेटा हम यहाँ पर रखते हैं, तो ये बेटा हो जाएगा three point seven five into ten के पावर माइनस सिक्स इसी में रखेंगे पर मोल। किसमें रख रहे हैं बेटा, इसमें के सी इज इक्वल टू इस वाले वैल्यू में के सी की वैल्यू रख रहे हैं यहाँ पे, ना। तो बच्चों यहाँ हो जाएगा ये आर की वैल्यू बेटा यहाँ पर रखेंगे, ये हो जाएगा यहाँ ब्रैकेट में zero point zero eight three बच्चों लीटर, ये हो जाएगा बार, ये हो जाएगा पर मोल बच्चों, ये हो जाएगा बेटा पर केल्विन के, ठीक है ना बेटा। यहाँ बच्चों हो जाएगा one zero six nine पर केल्विन के, ठीक है ना बेटा। ये क्या है आपका बच्चों केल्विन हो गया, केल्विन से बेटा केल्विन क्या हो जाएगा, ये इसी से क्या है बेटा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। यहाँ बेटा कैंसिल हो गया, ठीक है। अब जरा हम यहाँ लिखते हैं, यहाँ पे थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई बेटा, तो ये हो जाएगा बच्चों three point seven five into ten के पावर माइनस सिक्स बेटा हो गया ये पर मोल बच्चों हो गया पर लीटर, यानी मोल्स पर लीटर, पर मोल नहीं मोल्स पर लीटर, ये बच्चों होगा zero point zero eight three litre bar, है ना बेटा। ये हो जाएगा पर मोल बच्चों हो जाएगा into one zero six nine के। तो बेटा मोल से लीटर, ये ये बेटा ये भी क्या होगा बच्चों कैंसिल हो जाएगा बेटा, ये भी लीटर कैंसिल हो जाएगा। तो ये केवल बचेगा बच्चों, यहाँ पे बचेगा आ जाएगा three three two point seven two six into ten के पावर माइनस सिक्स बच्चों बाहर बचेगा। तो अब बच्चा राइट की तरफ हम इस डेसिमल को ले जाएंगे, क्या करेंगे डिस्प्लेसमेंट करेंगे, राइट की तरफ इधर की तरफ बेटा राइट की तरफ ले जाएंगे बेटा। तो ये हो जाएगा बच्चों यहाँ पे हम कैलकुलेट करेंगे तो three point three two into ten के पावर बेटा टू हो जाएगा। या बच्चों हम यहाँ पर कर सकते हैं कि हो जाएगा three point three two into ten के पावर बेटा टू माइनस सिक्स, ये हो जाएगा बच्चों बार के, यानी ये हो गया बच्चों three point three टू इंटू टेन का पावर बच्चों माइनस फोर, ये क्या हो जाएगा बच्चों, ये बार हो जाएगा, है ना बेटा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं बेटा, ये बेटा इसका आंसर होगा। अब आते हैं बच्चों question number seven point six, the value of K P for the, the value of K P for the reaction C O two दिया है, कार्बन डाइऑक्साइड दिया, कार्बन दिया है बच्चों, ये कार्बन मोनोऑक्साइड बनता है, is three at in hundred kelvin if infinity दिया दिया है बच्चों, इतना बच्चों दिया है यहाँ पे इन्फिनिटी इतना दिया है बच्चों, ये, ए, क्या दिया है, हाँ is three point eight hundred kelvin it initially, if initially sorry infinity नहीं, इफ इनिशियली ये बेटा दिया है इतना सारी चीज़ें, बार है, प्रेशर है बेटा, प्योर ग्रेफाइट है, प्रेजेंट है, तो calculate the equilibrium of the partial pressure है बेटा, हमें निकालना है, ठीक है बच्चों। तो आते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर बेटा हम क्या करें सेवन पॉइंट सिक्स को बेटा हम सॉल्व करते हैं। तो बेटा सेवन पॉइंट सिक्स को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा, यहाँ पे हमने बेटा यहाँ पे लिया बेटा बच्चों लिया सी ओ टू, क्या लिया बच्चों यहाँ पे हमने कार्बन डाइऑक्साइड लिया बच्चों, सी ओ टू लिया बेटा, ये गैस फॉर्म में है बेटा यहाँ पे। फिर बच्चा हमने कार्बन लिया बेटा सॉलिड, ये बच्चों हो गया आपका टू सी ओ, ठीक है बच्चों गैसेस फॉर्म में। ये बच्चों दे रहा है आपका zero point four eight bar, है ना बेटा। ये क्या दे रहा है बच्चों, अभी जीरो बार, अभी रिएक्शन शुरू ही नहीं हुआ है, ये भी बच्चों क्या होगा यहाँ पे जीरो बार, ठीक है ना बेटा। अब फिर अब बच्चों आते हैं एट EQUILIBRIUM, यहाँ T is equal to zero. अब बच्चों आते हैं यहाँ पे एट EQUILIBRIUM की पोजीशन में हम जब आते हैं तो ये क्या होता है कंडीशन होगी बच्चों, तो ये हो जाएगा बेटा zero point four eight minus x क्या हो जाएगा बच्चों, ये बार हो जाएगा बेटा, इंटू टू इंटू क्या हो जाएगा बच्चों, ये बार हो जाएगा, राइट। अब बच्चों यहाँ पर हम के पी निकालेंगे प्रेशर, तो बच्चों ये क्या आ रहा है यहाँ पे पी सी ओ का होल स्क्वायर, ये बेटा हो गया पी सी ओ टू। यहाँ हम आते हैं बेटा तो ये हो जाएगा थ्री इंटू हम लिख लेंगे, क्या ले लेंगे यहाँ पे टू एक्स ले लेंगे, तो यहाँ टू एक्स क्या क्या हो जाएगा, ये होल स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे ये टू एक्स है तो ये क्या हो जाएगा zero point four eight minus बेटा एक्स हो गया। अब बेटा इसे हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे, इससे इससे हम क्या करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देंगे तो क्या हो जाएगा three into zero point four eight minus x is equal to बेटा हो जाएगा ये फोर एक्स स्क्वायर के। या बच्चों हम इसे कर सकते हैं one point four four minus three x is equal to बेटा हो गया ये फोर एक्स स्क्वायर के, ठीक है ना बच्चों। तो बच्चों ये आ जाएगा आपका four x square minus three x minus one point four four is equal to zero. बच्चों ये एक तरह से देखा जाए तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। अगर हम ये, ये क्या कर रहे हैं बच्चों, ये क्वाड्रेटिक, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो रहा है, है ना। यहाँ बच्चों ये है क्वाड्रेटिक यहाँ बच्चों हो रहा है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना बेटा। तो ये हम इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बच्चों, ज़रा इसको समझते हैं। तो ये बच्चों हो गया क्यू ए, ये बच्चों हो गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन है ना बेटा। तो ये बार बार क्वेश्चन में आएगा तो इसे समझ लीजिए अच्छे से। ये बच्चों हमने ले लिया क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है actually A x square plus b x plus c is equal to zero math में है बेटा, थोड़ा सा मैथमेटिकल कैलकुलेशन है यहाँ पे। तो बेटा ये एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस बी प्लस माइनस बेटा हो जाता है, ये फार्मूला है मैथ का, b square minus four a c upon बच्चों हो जाता है ये टू ए के, है ना बेटा। तो यहाँ पे हमने ए को मान लिया ये फोर एक्स, तो बेटा ए को हमने मान लिया फोर एक्स, बच्चों बी को मान लिया हमने थ्री एक्स, तो बेटा हमने बी को मान लिया यहाँ पे थ्री एक्स, बेटा सी को मान लिया हमने वन पॉइंट, ये बेटा हम सी को क्या मान लिया हमने वन पॉइंट फोर फोर। अब आते हैं बच्चों हम यहाँ पे क्या करते हैं कि x is equal to बेटा हम लेते हैं माइनस बी प्लस ये हो जाएगा बच्चों b square minus four a c upon बच्चों हो जाएगा ये टू ए, है ना बेटा। ये हो जाएगा बच्चों माइनस थ्री प्लस इसको सॉल्व करेंगे बेटा तो ये हो जाएगा बच्चों थ्री का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा बच्चों minus four into four into हो जाएगा बच्चों minus one point four into four, ये बेटा हो जाएगा टू इंटू फोर के। अब बच्चों ये आ जाएगी यहाँ पर value x is equal to minus three plus ये बेटा आ जाएगी nine plus twenty three point zero four by बेटा हो गई एट, ठीक है ना बेटा। तो ये हो जाएगा x is equal to बेटा आ जाएगा minus three plus thirty two point zero four by बेटा ये हो जाएगा एट, ठीक है ना बच्चों। तो बेटा हम इसे सॉल्व करते हैं थोड़ा सा स्पेस, अच्छा ठीक है बच्चों। तो यहाँ बेटा हम आते हैं, ये ये हो जाएगा आपका three thirty two point zero four बेटा ये एट आ गया है ना बेटा। अब आते हैं बच्चों यहाँ पे हम, है ना बेटा। अब बेटा हम आते हैं यहाँ पे x is equal to हो जाएगा बेटा, x is equal to यहाँ पे हो जाएगा आपका, हाँ तो बच्चों ये आ गया बेटा। अब बच्चों यहाँ हम बेटा सॉल्व करते हैं तो ये बच्चों आ जाएगा माइनस थ्री प्लस फाइव बच्चों सिक्स सिक्स अपान बेटा हो गया एट। तो ये बच्चों हम कर सकते हैं x is equal to बेटा हो जाएगा टू पॉइंट सिक्स सिक्स अपान बेटा ये एट हो जाएगा। तो बेटा x is equal to हो जाएगा zero point three, zero point three three बेटा टू फाइव। तो अप्रॉक्सीमेटली वैल्यू बच्चों हम लिख लेंगे जीरो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है बच्चों। अब दूसरे वाले को करते हैं solve, x is equal to बेटा माइनस बी, ये हो जाएगा बेटा माइनस, ये हो जाएगा बी स्क्वायर बच्चों, ये हो जाएगा बेटा फोर ए सी के अपान टू ए के बेटा। तो ये बच्चों हो जाएगा x is equal to minus three minus ये बेटा हो जाएगा प्लस थ्री का बेटा स्क्वायर, ये बच्चों four four minus one four four है ना, ये बेटा आ जाएगा टू इंटू फोर के बेटा, तो एक्स इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस थ्री माइनस ये बच्चों हो जाएगा nine plus twenty three point zero four, ये हो जाएगा बच्चों एट, एक्स हो जाएगा बच्चों माइनस थ्री माइनस ये हो जाएगा बच्चों thirty two point zero four by eight, ये हो जाएगा बच्चों, यहाँ पे हम कर लेंगे एक्स इज इक्वल टू बेटा हो जाएगा minus three minus five point six six upon बेटा हो जाएगा एट। तो बच्चों यहाँ हम कर लेंगे x is equal to minus eight point six six by eight, तो बच्चों एक्स की वैल्यू आ जाएगी आपकी माइनस में आएगी one point zero eight two five है ना बच्चों, एट टू फाइव है ना, ये आ जाएगी आपकी वैल्यू है ना। तो ये बच्चों value x can not be negative हम कर सकते हैं। यहाँ जो बच्चों ये जो वैल्यू जो होगी यहाँ एक्स की बच्चों नेगेटिव नहीं होगी, ये नेगेटिव बच्चों नहीं होगी, ये गलत है, है ना, यहाँ नेगेटिव वैल्यू नहीं आ सकती। हम यहाँ पे लिख सकते हैं क्या कि वैल्यू है ना बेटा, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं वैल्यू, हम बच्चों यहाँ पे लिख सकते हैं value of x, value of x can not be negative, can not be बेटा बच्चों होगा ये नेगेटिव, सो द वैल्यू हो जाएगा, so the value of x is equal to हो जाएगा बच्चों zero point three three will be क्या होगा बच्चों taken as a partial pressure, taken as a partial बच्चों ये होगा प्रेशर है ना। यहाँ बच्चों हम कर सकते हैं जैसे मान लीजिए कि हमने इसे लिया है यहाँ पे P C O two X के, तो बच्चों हो जाएगा two into zero point three three के, तो ये हो जाएगा बेटा यहाँ पे zero point six six bar हो जाएगा। फिर बच्चों पी सी ओ टू हम लेते हैं यहाँ प्रेशर, यहाँ बेटा प्रेशर लेते हैं, पार्शियल प्रेशर लेते हैं यहाँ पे, तो ये हो जाएगा बच्चों इसका zero point four eight minus x, तो बच्चों हो जाएगा zero point four eight minus zero point three three, zero point बच्चों हो जाएगा फिफ्टीन, ये बच्चों होगा आ जाएगा ये फाइनल प्रेशर। क्या आएगा बेटा यहाँ पे हम कर सकते हैं बेटा फाइनल प्रेशर, ठीक है ना। तो इस तरह से बेटा हुआ। लेकिन बच्चों ये हम जो हमने किया है ये बेटा ये वाला सिस्टम जो है यहाँ पे ये जो वैल्यू आई है इसकी, ये आई है वैल्यू यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री थ्री, ये ये बच्चों यहाँ पे ये करेक्ट है, ठीक है ना। अब आते हैं बच्चों प्रॉब्लम नंबर सेवन पॉइंट सेवन पे। ये कह रहा है the value of Kc for the reaction ये है two A B plus C two into ten power minus three at given time the composition ये टाइम The composition of the reaction mixture ये दिया है A B, A is equal to B is equal to C, three into ten power minus four, है ना बच्चों। तो which is which direction is which direction the reaction will proceed, यानी रिएक्शन किधर की तरफ बेटा क्या होगा, ये प्रोसीड होगा, है ना बेटा। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बेटा। हाँ तो बच्चों हम आते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं बेटा। तो यहाँ बच्चों हम क्या लेते हैं, सबसे पहले बच्चों यहाँ हम लेते हैं रिएक्शन को लिख रहे हैं कि ये टू है, है ना बेटा। जब रिएक्शन को लिखा जाए ये टू है बच्चों, ये क्या हो रहा है बच्चों बी प्लस बेटा सी, कितना दिया है बच्चों ये टू इंटू टेन के पावर बेटा माइनस थ्री के, ठीक है ना। फॉर the reaction question है ये बेटा, तो यहाँ पे लिखेंगे for the reaction, the reaction क्या है बच्चों, ये क्वेश्चन है बेटा, ठीक है ना। Can be written QC से रिप्रेजेंट करते हैं, जानते हैं आप। तो बच्चों क्यूसी ये क्या हो गया बच्चों, उसी तरह हम ले लेंगे यहाँ पे बेटा कंसंट्रेशन ये लिया इस दोनों का बच्चा प्रोडक्ट का, ये बच्चों हो गया, ये रिएक्टेंट का हो गया ना बच्चों। ऐसे बच्चों ध्यान रखना है जरा, हम यहाँ पर कहते हैं कि क्वेश्चन जो है के सी लेस देन बेटा के सी के होगा इक्विलिब्रियम, तो रिएक्शन किधर की तरफ होगा बेटा, हम इसे बोलेंगे फॉरवर्ड रिएक्शन होगा। क्या होगा, फॉरवर्ड रिएक्शन होगा, है ना बच्चों। अब बच्चों ये क्वेश्चन जो होता है और ग्रेटर देन के सी होगा तो रिएक्शन will भी क्या होगा, बैकवर्ड डायरेक्शन। क्या होगा बच्चों, बैकवर्ड बच्चों डायरेक्शन। ये क्या होगा बेटा, यहाँ पे ये रिएक्शन होगा। ये पॉइंट बेटा थोड़ा सा कर लीजिएगा साइड में। अब बच्चों Q C is equal to और जो के सी के होता है क्वेश्चन, तो ये क्या हो जाएगा, ये एट इक्विलिब्रियम की पोजीशन में बेटा यहाँ पे ये होगा, ठीक है ना। तो ये बेटा है और ये लेस देन होगा क्वेश्चन लेस देन के सी के, तो forward reaction, quotient greater than K C के तो बैकवर्ड रिएक्शन, बैकवर्ड डायरेक्शन में होगा बेटा रिएक्शन, ठीक है ना। ये फॉरवर्ड रिएक्शन होगा, ये बैकवर्ड डायरेक्शन में रिएक्शन होगा, ये इक्विलिब्रियम की पोजीशन में बच्चों आ जाएगा। अब आइए बच्चों इसकी वैल्यू रखते हैं यहाँ पे Q C is equal to क्या हो जाएगा बच्चों, थ्री इंटू टेन का पावर माइनस फोर, बच्चों हमने ये रख दिया। अब बच्चा हमने यहाँ पे भी थ्री इंटू टेन के पावर बेटा फोर ले लिया। अब बच्चों हम यहाँ पे लेते हैं थ्री इंटू टेन का पावर माइनस फोर का क्या हो जाएगा यहाँ पे बेटा होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहाँ बच्चों आ जाएगा नाइन इंटू टेन के power minus four minus four, ये बेटा हो जाएगा नाइन इंटू टेन का पावर माइनस एट, ये बच्चों ये भी हो गया बच्चों, ये हो गया, इसका कैंसिल हो गया, ठीक है ना बच्चों।
अब आता है बच्चों यहाँ पे आ जाएगा क्यू सी क्वोशेंट कितने आ गए बच्चों, वन के। तो के सी की वैल्यू बच्चों कितनी आ गई, टू इंटू टेन के पावर माइनस थ्री, तो ये बेटा हो जाएगा टू अपन टेन का पावर थ्री के। तो बच्चों हम यहाँ पे कर लेंगे, ये हो जाएगा टू अपन वन थाउजेंड ना बेटा, ये हो जाएगा zero point zero zero two. तो बच्चों यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्यू सी ग्रेटर देन ये के सी के। तो हम कहेंगे the so the reaction बेटा will be क्या होगा, will proceed, क्या होगा, will proceed in backward direction. क्या होगा ये, इन बैकवर्ड डायरेक्शन में बेटा ये क्या होगा, रिएक्शन आपका होगा, ठीक है। तो बच्चों हमने आज यहाँ तक प्रॉब्लम सॉल्व किया। बच्चों फिर हम आगे नेक्स्ट दिन कल इसी प्रॉब्लम को आगे कंटिन्यू करेंगे। आज का बच्चों लेक्चर हम यहीं पर क्या करते हैं बच्चों, ब्रेक करते हैं, ठीक है बच्चों, और हम कल फिर आगे इस लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है बच्चों, ओके।